नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको वायरल इंफेक्शन का कारण और उसकी रोकथाम के लिए कुछ इम्पोर्टेंट टिप्स के बारे में बताएंगे। वायरस बहुत ही सूक्ष्म प्रकार के रोगाणु होते हैं। ये प्रोटीन की परत के अंदर एक जेनेटिक सामग्री के बने हुए होते हैं। वायरस कई जानी पहचानी बीमारियां फैलाते हैं, जैसे सामान्य जुकाम, फ्लू और मस्से आदि। इनके कारण कई गंभीर बीमारी भी पैदा हो जाती है, जैसे कि एच I V AIDS, चेचक और इबोला आदि। ये जीवित व सामान्य कोशिकाओं पर हमला करते हैं और अपने जैसे अन्य वायरस पैदा करने के लिए इन कोशिकाओं का इस्तेमाल करते हैं, जिस कारण से कोशिकाएं क्षतिग्रस्त या नष्ट हो जाती हैं या उनके रंग में बदलाव आ जाता है, जिससे आप बीमार पड़ जाते हैं। विभिन्न प्रकार के वायरस शरीर की अलग-अलग कोशिकाओं पर हमला करते हैं, जैसे कि आपका लीवर, श्वसन प्रणाली व खून आदि। वायरस मानव शरीर में किसी भी छेद द्वारा शरीर में प्रवेश कर सकते हैं, लेकिन वायरस के घुसने की सबसे ज़्यादा संभावना नाक और मुंह में होती है। जब एक बार वायरस शरीर के अंदर पहुंच जाता है तो यह खुद को बाहरी कुछ इस प्रकार की कोशिकाओं से जोड़ लेता है जिस पर यह हमला करता है। जिन कोशिकाओं पर वायरस हमला करता है उनको होस्ट सेल्स कहा जाता है। वायरस का कोशिका में प्रवेश करने के बाद वायरस होस्ट कोशिका के प्रोटीन से अपने जैसे वायरस बनाना शुरू कर देते हैं। ये नए वायरस होस्ट कोशिका की झिल्ली के अंदर से और कभी-कभी कोशिका को नष्ट करके अपना रास्ता बनाते हैं, जिसके बाद वे नई कोशिका पर आक्रमण करते हैं। यह प्रक्रिया चलती रहती है जब तक शरीर पर्याप्त मात्रा में एंटीबॉडीज और अन्य सुरक्षाओं का निर्माण नहीं कर लेता है, जो वायरल इंफेक्शन के वायरस से लड़ती है। तो चलिए दोस्तों, अब हम आपको वायरल इंफेक्शन से बचाव के लिए कुछ इम्पॉर्टेंट टिप्स के बारे में बताएंगे। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। वायरल इंफेक्शन से रोकथाम के लिए अपने हाथों को अच्छी तरह से धोते रहें। जुकाम होने से बचाव रखने का यह सबसे बेहतरीन तरीका माना जाता है। ऐसे व्यक्ति के साथ हाथ मिलाना जोखिम भरा हो सकता है जिसको जुकाम है, इसलिए इसके बाद तुरंत हाथों को धोएं और हाथ धोए बिना मुंह, नाक व आंखों आदि को नहीं छूइए।
खाने को पकाकर एवं बाद में ठंडा करके ही काम में लेना चाहिए। सब्जियों और मीट आदि को अलग-अलग जगह पर रखना चाहिए और इनको अलग-अलग टॉपिंग बोर्ड पर भी काटना चाहिए। मीट को अच्छी तरह से कीटाणु रहित करके स्वच्छता से रखा जाना चाहिए। यह बात याद रखें कि जिस खाद्य पदार्थ में ये अदृश्य जीव यानी कि वायरस होते हैं, उनसे किसी भी प्रकार की बदबू नहीं आती है। जब खाना पकाया जाता है तो कुछ प्रकार के जीव मर जाते हैं, लेकिन वे फिर भी उसमें कुछ विषाक्त पदार्थ छोड़ जाते हैं। ये विषाक्त पदार्थ उल्टी और दस्त जैसी समस्याओं का कारण भी बन सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।